हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। फ्रेंड्स, इन दिनों में लास्ट टू टू थ्री days में RBI ने जो स्टेटमेंट दिया है कि स्टॉक मार्केट में एक bubble है और उस bubble को करेक्शन होना ज़रूरी है, एक जो हिंट्स दिया है उस न्यूज़ को लेके काफ़ी चर्चा में है, बहुत नेगेटिविटी मार्केट में अभी फैल रहा है। तो मैं सोचा इस वीडियो थोड़ा सा आपको भी जानकारी दे दूं कि मार्केट में bubble के लिए जो चर्चा है वो असली में क्या बोला गया है RBI ने। तो देखिए, जब स्टॉक मार्केट फरवरी 2020-21 में, इस साल में ही जब 52,000, 51,000 से ज़्यादा टच किया था सेंसेक्स, तभी भी एक करेक्शन आया था। ठीक है, हम लोग देखने के लिए मिला कि सिंगल डे 700, 600 पॉइंट्स नीचे गया था सेंसेक्स। तो इसमें करेक्शन, छोटा मोटा करेक्शन मार्केट में ज़रूर आ सकता है और जब मार्केट में कोई अगर करेक्शन आता है, it is good for market also, ठीक है, फॉर हेल्दी मार्केट। तो आप देख सकते हो स्क्रीन में कि एक साल में जो मार्केट में निफ्टी 50 में 58% का यहाँ पे बढ़ोतरी हुआ है। जहाँ की बात किया जाए सेंसेक्स का, सेंसेक्स में भी एक साल में यहाँ पे देख सकते हो आप 56 के आसपास परसेंटेज यहाँ पे बढ़ोतरी हुआ है। तो लगभग अच्छा खासा यहाँ पे मार्केट में इंक्रीज तो ज़रूर हुआ है, बट इन बिटवीन हम लोग को 700, 800 का जो लगातार यहाँ पे कुछ पिछले महीने में करेक्शन देखने के लिए मिला था, तो वो भी एक करेक्शन ही था। ठीक है, मानते हैं कि पैंडेमिक सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू और ग्रोथ का इम्पैक्ट पड़ा है मार्केट पर, कंपनीज पर, तो उसके चलते ऑलरेडी जो रिज़ल्ट आया था उसके ऊपर इम्पैक्ट ज़रूर पड़ा होगा। बट अभी भी शेयर मार्केट में इंडिया में 5% लोग ही ज़्यादा ट्रेडिंग करते हैं, तो रिटेल इन्वेस्टर्स को मार्केट में और भी ज़्यादा तरीके से आ रहे हैं लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा निवेश हो रहा है। आप देखिए एफ आई आई ने, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने, सारे के सारे इंस्टीट्यूशन जो है वो स्टॉक्स मार्केट में निवेश करता जा रहा है। तो bubble का मतलब ये नहीं कि फट जाए और मार्केट बहुत बड़ा एक crash होगा, ठीक है, crash होगा भी तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलता है मार्केट में एंट्री मारने का। जो स्टॉक्स बहुत ही अभी ऊपर है वो अभी फिर से नीचे आएगा तो आपको करेक्शन के थोड़ा टाइम आपको खरीद लेना है। तो देखिए, अगर आप अच्छा स्टॉक्स में निवेश करोगे तो bubble फटने का कोई आपको टेंशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जितना भी bubble फटेगा वो स्टॉक्स इतना नहीं गिरता है, ठीक है। मेरा पिछले वाले वीडियो में भी यही बोला था कि सेफेस्ट स्टॉक्स जो है वो bubble फटने फाटे या ना फाटे उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसका फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है। हाँ, करेक्शन के लिए उसको थोड़ा सा नीचे देखने के लिए मिल सकता है, थोड़ा सा नीचे आ सकता है, बट ज़्यादा नहीं, ठीक है। अगर नीचे आता है तो आपका अगर बाइंग प्राइस से उस प्राइस कम है तो आप उसको एवरेज आउट कीजिए, उसको और बाई कीजिए, उसको और बाई करके आपका पोर्टफोलियो में और इसको एवरेज आउट कीजिए। अगर आपके पास कोई ख़राब स्टॉक्स है तो उसको निकाल दीजिए, ठीक है, तो देखिए bubble फटेगा मतलब ये डर मत रखिए आपके मन में ये बहुत बड़ा crash होगा कि बेच के निकल जाए। मार्केट से भाग के नहीं जाना है, मार्केट में रहना है। मार्केट में रह के आपको मार्केट का ट्रेंड को समझना है और मार्केट में जैसे करेक्शन आता रहा है छोटा मोटा, तो उसका उस टाइम पर आपका जो पसंदीदा स्टॉक्स है उसको बाई करके रखिए। ठीक है, वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, बाई करके रखेंगे, फिर जब मौका मिलेगा तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आप उससे कमा सकते हो। आपके पास मान लीजिए अभी एस बी आई बैंक है, आपने फोर हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा है, वो करेक्शन की वजह से वो थ्री हंड्रेड लेवल पर आ गया, तो आप क्या कीजिए, उसको फिर से बाई कीजिए, फिर उसको एवरेज आउट करके आपके पोर्टफोलियो में वो रह जाएगा, सो that आप you get more profit from the stock. ठीक है, तो RBI ने ये बोला है कि जो जीडीपी है और जो शेयर मार्केट का जो उछाल है वो कहीं ना कहीं ठीक से जस्टिफाई नहीं हो रहा है, ठीक से मैच नहीं हो पा रहा है, क्योंकि देखिए job loss, job cut Covid situation में हुआ ज़रूर है, इकोनॉमी का एक इम्पैक्ट नेगेटिव तो नहीं है, बट कहीं ना कहीं इकोनॉमी पर इम्पैक्ट ज़रूर पड़ेगा। और सबसे जो ख़तरनाक चीज़ था कोविड सेकेंड वेव, वो ऑलरेडी हम लोग पास कर चुके हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग वैक्सीनेशन अगर लेंगे तो थर्ड वेव जो आने वाला है उसमें ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि वैक्सीनेशन अभी बाज़ार में भी प्राइवेट सेक्टर में मिल गया है और होपफुली अभी जो सिचुएशन है वो थोड़ा सा रिड्यूस भी होने लगा है। तो टेंशन का, डरने का कोई बात ही नहीं है। Bubble फटेगा ऐसा जो बात कहा RBI ने वो मेरे तरफ से ठीक नहीं है, क्योंकि एक, एक नेगेटिविटी, एक डिमोटिवेटिव का फैक्टर हो सकता है इन्वेस्टर्स के लिए। काफ़ी इन्वेस्टर्स शायद पैनिक में वो बात वो दिल में बैठा कर स्टॉक्स को बेचना स्टार्ट कर देगा। ऐसा होगा नहीं, क्योंकि सारे को सारे जो है, जो रियल बिग प्लेयर्स है, जो F I I, domestic institutions और जो ऑपरेटर है, वो लोग ही गेम को चलाता है, वो लोग ही मार्केट को चलाता है। रिटेल इन्वेस्टर्स को अगर लॉस होता है तो ये बहुत ही बुरा बुरा बात होगा। तो देखिए अभी जो मार्केट में अगर कोई करेक्शन आता है तो उसको, उसके उसके चलते, उसके डर के चलते आप कोई शेयर को मत बेचिए। वो हो सकता है ऑपरेटर का गेम है, ये न्यूज़ को वो लोग यूटिलाइज़ करके ऑपरेटर लोग मार्केट को गिरा सकता है कोई एक पार्टिकुलर स्टॉक्स को। ठीक है, तो आपको पैनिक नहीं होना है। अगर आप एक अच्छा स्टॉक्स में निवेश किए हुए हो तो आपको होल्ड करना चाहिए फॉर लॉन्ग टर्म। ठीक है, तो ये आपको अगर होल्ड करोगे तो देखोगे मार्केट ऊपर जाएगा और वो स्टॉक्स भी अप होगा और सारा ऑपरेटर गेम ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो सब स्टॉक का एक दिन ज़रूर आता है अच्छा दिन। तो ऐसा हो रहा है कि शायद आपका स्टॉक्स अभी भी नेगेटिव में है, आप वेट कर रहे हो, बट आपको वेट करना है। अगर अच्छा स्टॉक्स है तो देखेंगे एक दिन में वो स्टॉक्स ऐसा उछाल मारेगा, ऐसा उछाल मारेगा कि आपका प्रॉफिट ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट तक आपका प्रॉफिट मिल जाएगा। तो आपको डिमोटिव डिमोटिवेटेड होने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर अच्छा स्टॉक्स में इन्वेस्टेड हो हाँ, अगर आप बुरे स्टॉक्स में, पेनी स्टॉक्स में, जो स्टॉक्स का कोई फ्यूचर नहीं है, कोई अच्छा बिजनेस का वैल्यू नहीं है, तो उसमें आप, उसमें से आप निकल सकते हो अभी भी, क्योंकि अभी मार्केट पीक टाइम पर है, ठीक है। तो जब वो सारे स्टॉक्स और भी भयंकर रूप से गिरेगा जब मार्केट गिरेगा तो, ठीक है। अगर आप क्वालिटी स्टॉक्स में इन्वेस्टेड हो, बहुत ही जिसका बिजनेस तकड़ा है, ठीक है, कंपनी बहुत बढ़िया है, मैनेजमेंट बहुत बढ़िया है, वो मार्केट कितना भी क्रैश हो जाए आपका स्टॉक्स क्रैश नहीं होगा। आपका स्टॉक्स मैक्सिमम 1% 2% गिरेगा, बट आपका पैसा बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ठीक है, आपको लॉस नहीं होगा। आप फिर से वो मार्केट जब गेन करेगा, मार्केट फिर से एक उछाल आएगा, तब आपको और भी ज़्यादा मुनाफा मिलने का चांसेस है, क्योंकि आप एवरेज आउट भी कर सकते हो उस टाइम, ठीक है। तो देखिए, हर बुरा वक्त का एक अच्छा चीज़ होता है हमेशा, तो उसका अपॉर्चुनिटी को आप लीजिए। जो, जो स्टॉक्स बहुत ज़्यादा प्राइस की वजह से आप अभी नहीं ले सकते उसको आप खरीदिए, और आपके पास अगर और कोई अगर अच्छा स्टॉक्स है आप और भी लेना चाहते हो तो आप वेट कीजिए, जब वो स्टॉक्स और भी नीचे आएगा, आपका जो फर्स्ट बाइंग प्राइस है उससे नीचे आना चाहिए, तभी एवरेज आउट करने का फ़ायदा है, ठीक है। तो फिर आप उसको बाय कीजिए, फिर आपको लॉन्ग टर्म के लिए उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। तो देखिए, bubble का बात जो RBI ने बोला है वो ये बोला है कि मार्केट का जो अभी fifty two weeks, fifty two thousand की तरफ चल रहा है, राइट, तो उस, वो उसको लगता है कि फिर से एक करेक्शन आएगा जो फरवरी में आया था। तो भाई हाँ आया तो था, अभी सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड भी मार्केट में क्रॉस हुआ था एक महीने पहले, ठीक है। तो करेक्शन तो आएगा, correction is good for market, but crash नहीं होगा मेरे ख्याल से, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि अभी देखिए सिचुएशन अभी फेवरेबल में होने जा रहा है और सेकेंड वेव से हम लोग रिकवरी आहिस्ता आहिस्ता कर रहे हैं, और रिटेल इन्वेस्टर्स बहुत बड़े एक तो, इसके अमाउंट से, मतलब बहुत एक नंबर से रिटेल इन्वेस्टर्स अभी इंडियन मार्केट में आ रहा है, एंट्री ले रहा है, दे आर आल्सो इन्वेस्टिंग, ठीक है। So other than F I I, domestic institutions, हम, हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स, ठीक है, सारे अगर इंडियन मार्केट में भरोसा है तो stock market fifty two thousand नहीं, आपको एक दिन ऐसा आएगा कि एट्टी थाउजेंड भी सेंसेक्स आ जाए और निफ्टी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो आप ये, ये समझ के चलिए, पॉजिटिव आप हमेशा बने रहे पॉजिटिव मोड पर, और अच्छा क्वालिटी स्टॉक्स में निवेश करते रहिए, एवरेज आउट करते रहिए, छोटा-छोटा करके निवेश करते जाइए। तो मार्केट में bubble का न्यूज़ यही एक RBI ने बोल दिया, सबने सबको यही लेके बहुत नेगेटिविटी फैलाया जा रहा है मार्केट पर। तो सोचा आपके लिए थोड़ा सा मैं पॉजिटिविटी ये न्यूज़ बोलूँ कि इतना भी ख़राब सिचुएशन नहीं है जो मार्केट क्रैश हो जाएगा, ठीक है। हाँ, आप थोड़ा सा अपडेट रहिए मार्केट में, ठीक है। और अभी बड़े तरह बड़े अमाउंट में आप इन्वेस्ट मत कीजिए, छोटा छोटा करके कीजिए, मार्केट को trend as per market trend.
तो फिर आप सेफ रहेंगे। जो सेफेस्ट स्टॉक है, स्टॉक है मार्केट में, जो बहुत क्वालिटी वाला स्टॉक्स है, उसमें इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है। तो वीडियो को थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर फर्स्ट टाइम चैनल को सुन रहे हो आप मेरे वीडियो को तो एक सब्सक्राइब कर सकते हो फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Stay home and stay safe my friends. Thanks for watching. मिलते नेक्स्ट वीडियो पर।